इंडिया में स्कूटर्स का इतना भूम क्यों हो रहा है? इसके चार मेंन रीजन्स पताता हूँ तो पहला रीजन तो यह एक स्कूटर्स की जो रेंज होती है वो जनरल एक बाइक से ज़ादा होती है तो लोग स्कूटर्स को ज़ादा प्रिफर करते हैं as compared to बाइक अभी अगर आपको हॉंडा की एक बाइक लेनी है तो वो आपको लगबग 80,000 से 1,000,000 तक ही पड़ेगी और वहीं अगर आपको हॉंडा की एक स्कूटर्स लेनी है तो वो आपको 70,000 से 85,000 तक मिल जाएगी तो आप खुद ही सोच लिजे कि लोग क्या प्रिफर करेंगी डिजाइन पहले स्कूटर्स को ऐसे देखा जाता तक वो यूद के लिए नहीं बनी है लेकिन आजकल के स्कूटर्स को यूद को ध्यान में रखते हुए डिजाइन किया जाता है और लाश पाले रिजन के लिए कैप्शन पढ़ लो